और अब बात यूपी की जहां अस्पतालों में अववस्था और ऑक्सिजन की कमी के मामले सामने आ रहे हैं अब उत्तर प्रदेश के अपर मुखे सचेव अबनीश अवस्थी का कहना है कि यूपी में ऑक्सिजन की कोई कमी नहीं है बल्कि दो दिन का बफर स्टॉक भी रखा हुआ है अबनीश अवस्थी से बात की हमारे सवादाता कुमार अभिश्रेक ने पिछले दिनों उत्तर प्रदेश में ऑक्सिजन को लेकर हाहाकार मचा हुआ था हालात भयावा थे बहुतों ने अपनी जान भी गवाई लेकिन अब सरकार का ये दावा है कि आक्सिजन की कमी नहीं है यहां तक की आक्सिजन सर प्लस है हम इस वक्त योगी आदितिनाथ सरकार के उस कंट्रोल रूम में हैं जहां से इस पूरे आक्सिजन का कह सकते हैं संचालन होता है आता है और हमारे साथ टीम के साथ साथ मौझूद है अपर मुख्य सची ग्रिह अवनी सवस्थी सर स्वागत है आज तक में मैं आपके इस कंट्रोल रूम को देख रहा हूँ यह कंट्रोल रूम क्या खास है क्योंकि अभी तक लोगों ने जो देखा है वो यह कि उत्तर प्रदेश में ऑक्सीजन के लिए हाहाकार था लोगों की मौते हुई अस्पतालों को नहीं मिले आज जब की कैसे भी कम हो रहे हैं क्या इस से थी देखिए ऑक्सीजन सप्लाई इस पूरे कोविट कैंपेंड का एक क्रिटकल फैक्टर है कोविट को लडने का मतलब ऑक्सीजन की व्यवस्ता सुनिश्चित करना चाहे बाइप मेशीन से हो हो चाहे कभी वेडिलेटर में कोई पेशन चला गया हो ऑक्सीजन यदि मिलती है तो कोविट की लड़ाई में वही एक मेजर कांपनेंट है जिससे की कोविट को हम लड़ते है जब मानी मुखवंती जी ने आदेश किया कि हम कोविट के कैंपेंड में ऑक्सीजन की व्यवस को साथ लगाया इसके साथ साथ जो है मेडिकल एजुकेशन और मेडिकल डिपार्टमेंट जो कंजूम करते हैं उक्सीजन को उनको जो हम लोग को साथ लगा कि ये कंट्रोल रूम जॉइंट कंट्रोल रूम बनाए गया है जो पिछले 22 अप्रेल से जो है चल रहा है सबसे सबसे पहले अगर ऑक्सीजन आपको देना है तो सबसे पहले ज़रूरत होती है टैंकर्स की सबसे पहले हम लोग उने टैंकर्स का पूरा रिव्यू किया और आप देखेंगे जहां साथ 65 टैंकर ही हमारे पास प्रदेश में थे हमने ऑक्सीजन के साथ-साथ नाइट्रोजन और आरगन के जो टैंकर्स हैं उनको कनवर्ट करके अब लगभग 91 से अधिक टैंकर्स की विवस्ताम ने कर ली है आज के समय में क्या आप सर्प्लस हैं हैं तो कितना है अभी बता रहा हूँ तो इसमें जो है 1200 टन के टैंकर्स हमारे पास उपलब्ध है आज अगर हम देखे हैं तो नेक्स्ट दिखाएए आज हम देखें तो देखे हमने शुरू जब किया था बाइस अफ्रैल से हमारी सप्लाई मातर पांसो औरतिस थी एक दिन 23 अप्रैल को 380 मेट्रिक टन रह गए फिर 554, 441, 561, 627, 535 हम लोग 600 टन के आसपास तक ही दे रहे थे जिस दिन हमने शुरू किया यानि नीला अंच जो ट्रें से हमने ऑक्सिजन लिफ्ट करना चूप किया तो आप देखें साथ सो आठ सो और अब हम एक हजार मेट्रिक टन तक पिछले साथ दिन से हम प्रोवाइट फ़र कर रहे हैं एक हजार मेट्रिक टन इसलिए हुआ कि रेल मंतराले से म अधियम से हम लोगों को जहां हमने कहा विदिन आवर्स हमको ट्रें मिली हमने अठारा बार जो है ऑक्सिजन की ट्रेंपो कर जहां स्टील प्रांट है वहां से हम लखनों लाए है हम लोग ने जीवनरख्षक ट्रेंस दी जो भारत सरकार ने हमें टैंकर दिये दस और आठ दो ट्रेंस बनाकर उनको जीवन रख्षक ट्रेंस हम नाम दिया है उनके माध्यम से भी जो जम्षेदपूर से अक्सिजन लेकर आ रहे हैें तो एक और जहां हमने टैंकर से सप्लाई किया, ग्रीन जो पॉर्शन देख रहे हैं, हम लोग ने जो ट्रेंज से सप्लाई किया, इसके बाद हमने मेडिकल कॉलोजिस को सीधे दिया। जिससे कम से कम दो दिन का या तीन दिन का जो एक टेंडन बेसिक नॉर्म है ऑक्सिजन का कि दो दिन का 48 आर्स का या 72 आर्स का बैक अप होना जी, वो बैक अप धीर है धीर है, हम बिल्ड अप करने जागे। जिससे कमपनियों को फाइदा होगा। पुरह वर्ल्ड में फर्ष्ट महानगरपाली का है जो वैक्सिनेशन के लिए परदेशी कमपनी को ग्लोबल टेंडर करके बुला रही है। आंदरप्रदेश, हर्याना, राजिस्थान, दिल्ली आदिवी वैक्सिन खरीदने के लिए गलोबल टेंडर निकाल रहे हैं। महाराष्ट सरकार का कहना है कि देश के बाहर राजिव वैक्सिन के लिए आपस में लड़ेंगे और इसका विदेशी कमपनिया फाइदा उठाएंगी। काइदे से ये काम केंदर सरकार को करना चाहिए। सभी स्वास्ते मंतरा लेके लोगों ने सभी लोगों ने एक ही मांग रखी है कि अलग-अलग राज्यों में अगर इस तरह का कंपिटिशन होता है तो undue disadvantage जिसको हम बोलेंगे वो ये लोग लेंगे। इसका मतलब है गहर फाइदा लेंगे। तो देश की तरफ से सभी राज्यों की जो मांग है, जो उनकी जरूरत है, वो जरूरत के मताबिक अगर देश के तरफ से ही एक टेंडर निकाला जाता है कि जिसमें rate competitive आ सकते है, schedule fix हो सकता है कि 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 time level की हिसाब से और population की हिसाब से किसको कितने देने चाहिए, कब मिलना चाहिए, ये भी हो सकता है मुंबई में 18-24 साल के लोगों का vaccination रोग दिये जाने के बाद, आज vaccination सेंटरों पर भीड कम दिखी यहाँ पर नए रूल के मुताबिक 18 और 45 जो age group के लोग हैं, मुंबई और महरास्ट्रा में इन age group के लोगों के लिए vaccination टेंपररली बंद कर दिया गया है अब जो 60 प्लस लोग हैं जिनका second dose हैं, वो लोग Monday, Tuesday, Friday के दिन walk-in कर सकते हैं vaccination center में लेकिन उसके अलावा बाकी हफटे के जो दिन हैं, उसमें appointments और slots उनको लगेंगे तभी vaccination center में entry मिल पाएगी वैसे मुंबई में 8 से 10 महीने में को वैक्सीन का production भी शुरू हो जाएगा मुंबई के परेले सिध हॉफकिन इंस्टूट में हर साल को वैक्सीन की 22 लाग से ज्यादा डोज का उत्पादन किया जा सकेगा हाफकिन इंस्टूट देजभर में पोलियों की वैक्सीन पहले सप्लाई करने का experience लगता है और अब माना जा रहा है कि तक्रीबन 22 करोर से ज्यादा डोजेज को वैक्सीन के एक साल में हाफकिन इंस्टूट में तयार होंगे महाराष्ट में 16 जन्वरी से लेकर गुर्वार तकाय आकड़ों के मताबिक एक करोण 91,73,000 से ज्यादा लोगों को वैक्सीन की डोज दी जा चुकी है मुस्तफा महाराष्ट में इस दमें धार्मे के सल्बंद पड़े हैं करोणा काल में सबसे बड़ा एक ही धर्म है मानफ्ता जो हमें इस महामारी से निजाद दिलाएगा मुंबई में धार्मे के स्थल भी इस धर्म को निभा रहे हैं और करोणा से लड़ाई में BMC का साथ देने आ गया है माहिम के संट माइकल चर्च ने BMC को अपने यहां वैक्सिनेशन के लिए जगह दे दी है तो कछ दिन पहले माहिम चर्च ने हमें अप्रोच किया और उन्होंने कहा कि हमारे पास ऐसी जगा है कि जो चर्च के डे-टू-डे एक्टिविटी ए स्कूल का कोई भी डिश्टरबना होते हुए ये जगा हम वैक्सिनिशन सेंटर के लिए दे सकते हैं जब हमको पता चला कि BMC दूंड रहे हैं जगा को महालक्ष्मी के स्वामी नारण मंदिर के प्रांगण में भी लोगों को वैक्सिन लगाने का काम चल रहा है लोगों को भी BMC की ये व्यवस्था अच्छी लग रही है सब लोग अच्छे से एगदम टेरिंग कर रहे हैं देव डानर सूपरब चोग आप्सूर्टी नो कम्ते लिए जहां पर कल चरके जब डोसेज बढ़ते हैं लोगों जो वैक्सिनेशन लेना चाते हैं वो लोगों की ताधात बढ़ती है तो वैक्सिसन सेंटर जगे जगे हर वार्ड में हर इलाके में अविलीबल हो इसलिए माँम में इस चर्च को वैक्सिनेशन सेंटर में तबदील किया गया है केपेसिटी रखी गई है कि कल को अगर गर्दी होती है डोजेज अवेलिबल होते हैं जो जाधा नंबर्स में निकल कर आते हैं तो भी वैक्सिनेशन आसानी से हो सके क्याम बसंद मंगे शामरी के साथ मुस्तफा शेक मुंबई आज तक सरकारे और राजरितिक दल प्रेस कॉंफरेंस करके ये ढोल पीटते हैं कि देखे कितने कम लोग अब बीमार हो रहे हैं ये मुनादी सोशल मीडिया पर पाठिया करती हैं कि अब सिस्टम सब को समुचित इलाज दे रहा है लेकिन मरीजों और मौत के घर्टी आकड़ों से अलग उत्तर प्रदेश के उन्नाओं में भी गंगा किनारे पता चलता है कि आम आदमी को तो अववस्था के संग ही जीना है अववस्था के संग ही मरना है उन्नावर के बकसर घाट में हम आपको वो दिखाते हैं जिर देख करके आपका दिल दहे जाएगा यह घाट के पास वो जगह है जहां पर अंतिम संस्कार के लिए लोग मजबूरी में खुले में ही दफनाने के लिए मजबूर है जमीन पर अगर आप अधिकत देखेंगे तो आपको समझ में आजाएगा कि इंसान कितना मजबूर हो चुका है और प्रशासन कितना लाचार है राम नामी से ठका हुआ गंगा के किनारे मिट्टी का उठा हुआ हिस्सा जो आप देख रहें कहने को तुम निश्चित है और उसी सत्य को स्थापित करता शव दवा देखता है लेकिन महामारी से जिन्दा बचना तो छोड़िये मौत के बाद क्या अंतिम संसकार का पूरा अधिकार भी मिल पाना सरकारी दावों में सुनिश्चित नहीं कैमरा घूमता है बगल में एक और शव दफ्न दिखता है इसके बगल पीले रंग के कपड़े और मिट्टी के नीचे तीसरा शव है सरकारी फाइलों में महामारी से निपट्टे की कैद गुलाबी तैयारियों के दम तोड़ चुके होने का सच यहां कैमरे में दिखता है क्योंकि उन्नाओं में बगसर घाट के किनारे अवेवस्था का कबरिस्तान और चौड़ा होता नजर आता है गंगा किनारे जलाने की जगा दफ्न कर दिये गए शवों की संख्या बढ़ती दिखती है जहां सरकारी घोश्डाओं के नकार खाने में सच की आवाज तूती जैसी हो चुकी है उस पर दस्तक देते हैं आज तक संबाद्दाता शिवेंद्र शिवास्ताओ किसी ने सपने में भी अंदाजा नहीं लगाया होगा कि कोरोना संक्रमन की वज़े से इंसान ही नहीं बलकि उसकी समवेद्नाय रीत्रिवाज सब मजबूर हो जाएंगे और वो इतना मजबूर हो जाएंगे कि जो उनके धर्म में तरीका होता है वो भी नहीं अपना पाएंगे हम इस वक्सर घाट जो की उन्नाव जिले में है उसके किनारे हैं उस यहां पर आप देख सकते हैं जहां तक नदर जाती है सिर्फ डेट बॉडिज ही दिखाई पड़ रहे हैं और वो भी दास अंसकार करके नहीं बलकि दो-दो फिट सिर्फ जमीन में गार दी गई है अदालतें तक कह चुकी है कि सम्विधान के अनुच्छेद 21 के तहट गरिमा और उचित व्यवार का अधिकार न केवल जीवित व्यक्ति के लिए मौजूद हो बलकि ये मृत्य के बाद भी बना रहना चाहिए मानव शरीर का निस्तारा चाहे वो COVID-19 से मरा या नहीं चाहे दफ्र किया जाए या जलाया जाए सम्मान और निष्ठा के साथ होना चाहिए सवाल उठता है कि प्रशासन ने क्या किया तो शिवेंद्र शिवास्तव गंगा के बकसर घाट पर उन नाओं में अपने दाहिने तरफ की कहानी स्थानिये लोगों के कहे अनुसार बताते हैं हम इस दर्फ की तरफ दिखाना चाहेंगे अपने नदी के बीच में जो इराका है वहाँ पर जो रेत का तीला दिख रहा है वहाँ भी सेकलो डेट बॉडिज गावालों के मताबिक खुले में ऐसे ही दिखाई परती थी और उसके बाए जब जानलों ने उनको नोचना शुरू किया तो प्रशासन ने उस पर सिर्फ जेसीवी से रेत डिलवा दी यह बहुत बड़ा सवाल प्रशासन पर भी है कि जहां एक तरफ सरकार लगातार दावा करती है कि उनके पास तमाम इंतिजाम है वहाँ अंतिम संसकार के लिए लकड़ी और गड़े तक की विवस्था नहीं कर पाए और इसी का नतीजा है कि यह शिकायते सामने आने के बाद भी यहाँ पर अभी भी तमाम सेक्ड़ो बॉडिज ऐसे ही अधखुली पड़ी हुई है घूमते हुए कैमरे में कैट तस्वीरों के साथ उस सच को स्विकार करना क्या जरूरी है जो कहता है कि हाँ लापरवा ही दिखती है जिंदगी बचाने से लेकर मौत के बाद सम्मान से अंतिम प्रिया तक में साहितिकार लिखते हैं कि जाना हिंदी की सबसे खतरनात प्रिया होती है पर देने पड़ते हैं और यहां पर गार्ट की रखवाली करते हैं उनको भी पैसा देने के लिए उनको पैसा नहीं होता है पर प्रसासन की तरफ से कोई भी वेवसा नहीं होती है आदमी खुन लाता डेट बाड़ी यहां से देखे 20-25 किलोमीटर दूर से ले करके आता है गा गंगा के किनारेस घाट पर राय बरेली उन्नाओं और कानपूर से लोग अपनों का अंतिम संसकार की लकड़ी की महगाई के करा यूं अपनों के शवों को लोग जलाने की जगहा दफना का चले गए उन्नाओं के डीम तक हम सवाल करने पहुंचे SDM और CEO को भेजा है और उन्होंने बताया है कि जो गंगा घाट के गंगा जी के इधर का इलाका है वहाँ पर कोई भी खुली बॉड़ी नहीं है एक बीच में टीला है वहाँ पर भी हम लोग जाज करा रहे हैं और अभी तक के रिपोर्ट के अनुसार वो क्योंकि सीमा में नहीं पर पड़ता है तो उसकी भी हम लोग देखा रहे हैं लेकिन जो भी उचित करवाई होगी हम लोग शीदमे कराएंगे और जो भी सम्मान जनक करवाई होगी वो करा हैं कितनी सम्मान जनक कारवाई हुई जरा देखिएगा शरीर नश्ट होता है आत्मा आजर अमर रहती है का पाठ पढ़ने वाले बहुसंख्यक नागरिकों को शरीर के जीवन के अंत पर यूँ कुटों के बीच छोड़ दिया जाएगा देख सुनकर हर जीवित क्रेक्ट की संबेदना एक काप जाती है और प्रशासन ने क्या किया यह जो कुटे हैं यह नदी तैर करके गए हैं उन जगों पर जहां लाशों को दबाया गया है और अब चुकि प्रशासन की को इस बात के लिए सवाल उठे हैं तो अब वहाँ पर एक नाव लगाई गई है और नाव से बकाइदा जा करके वो इंसान भगाने की कोईश कर रहा है जिससे लाशों को खोद न दसके लेकिन ये रोज का नजारा है जब हर दिन इसी तरिकी से लाशों को खोद कर कुटे और जानवर दूसरे खाते थे और इसके बाद गावालों ने शिकाश रुकिए आप देख सकते हैं इसकी बकाइदा ड्यूटी लगाई गई है नाव के साथ कि यहाँ पर आने वाले जानवरों को भगाया जाए यहाँ पर जिससे वो लाशों को खोद न सके जीते जी शाथ संभवेक की जिने पूरा इलाज भी नहीं मिला उनकी मृत्व के बाद धार्मिक करमकान के विपरीद यानि जलाने के जगा दफ ने किये गए शरीरों को जानवरों से बचाने के लिए एक आद्मी गंडा देकर प्रशासन ने रख दिया मानो काम पूरा हो गया प्रशासन का दावा ये है कि सब कुछ दुरूस्त है सरकार की तरफ से अंतिम संस्कार के लिए पैसे दिया जाते हैं और उसका खर्चा भी सरकार ही सहती है लेकिन जमीन पर अगर आप हकीकत देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इंसान कितना मजबूर हो चुका है और प्रशासन कितना लाचार है दावा है कि अब मीडिया में एक हबरे आने के बाद प्रशासन लकडी का इंतिजाम कराने लगा है और स्थानिय परंपराओं के आधार पर कुछ लोगों के तरफ से शव जलाने की जगा दफनाने की दलील भी दी जाती है अगर ये शव कोरोना पीड़तों के हैं तो चिंता बहुत बढ़ जाती है जाच जरूरी है कि कुछ लोग वाकई स्थानिय परंपराओं के तहट अपनों की मृत्व के बाद उन्हें दफना कर गए या फिर अवयवस्था की बालू में जनता का अंतेम अधिकार भी दबा दिया गया विशाल चौहान के साथ शिवेंद्र श्रिवास्तो उन्नाओ आज तक उन्नाओ में तो प्रिशासन और लखनओ तक अधिकारियों की दलील इस बात पर जोर देती है कि इस्थानिय परंपराओं के तहट कुछ लोग शवों को जलाने के जगए घाट के किनारे दफना दे रहे हैं लेकिन क्या वाकई हर जगए यही दलीले काम करती हैं क्योंकि यूपी के गाज़ीपूर से लेकर बिहार के बकसर तक इसी हफते शवों के नदी में बहते हुई तस्वीरे सामने आ चुकी है तो आखिर ऐसा क्यों है कि लोग मृत्यों के बाद प्रमुक रूप से जलाकर अंतिम संसकार करने के जगए उन्हें दफना रहे हैं या नदी में बहा दे रहे हैं इसकी वज़े हमने तलाशनी शुरू की पहले बकसर में गंगा के किनारे शवो बहते दिखे फिर यूपी के गाजी पूल में शवो नदी में बहते देखे गए फिर गंगा किनारे उन्हाओं में शवो जलाने के जगए दफन देखे गए और अब बिहार के पटना की गंगा नदी में शवो बहते मिलते हैं बक्सर के बाद अब राजधानी पटना में भी दो लाशें गंगा नदी में नजर आ रही है पटना के गुलबी घाट की आप तस्वीर देख रहे हैं जहां पर बताया जा रहा है कि दो कोरोना मरीजों की ये लाश बीते कई घंटों से गंगा नदी में नजर आ रही है अब तक आम आदमी की मृत्व के बाद अंतिम संसकार की संवेदन हिंता में सीमाओं के विवाद के भीतर बिहार और उत्तरप्रदेश के अधिकारी उलजे रहे लोग नदी में शवों को न वहाएं इसके लिए यूपी के गाजीपुर में पुलिस को एनाउंस्मेंट करना पड़ रहा है गंगा घाट के किनारे बसे हुए लोगों को सुचित किया जा रहा है कि आप लोग गंगा जी में शवों को जल परवाहित नहीं करेंगे बलकि दाह संसकार करेंगे दाह संसकार के अलामा कोई भी जल परवाहित नहीं करेंगा आप लोग भी ज्यान रखें यदि बाहिरी लोग ला करके कोई जल परवाहित करता है उसे जागरूप करें नहीं मानता है हम लोगों को सुचित करें ऐसी हालत क्यों ही इस बात को समझने के लिए आज तक की टीम हमीरपूर पहुंचती है जहां थोड़ी ही दूरी पर दो नदियां बहती है यहां कुछ लोग ठेले पर शव लाते दिखते हैं क्या इसकी वज़ा यह है कि कोरोना संक्रमर के डर से अंतिम क्रिया में चार लोग भी नहीं जुट पा रहे हैं ऐसे में लकड़ी मौजूद होने के बाद भी अगर शवों को नदी में बहाने की नौबात आती है तो वज़ा क्या हो सकती है स्थानिये लोगों की दलीले सुनिए जहां दो-चार लास से पहले संसान में आती थी इस समय मतलब लाइन लगी हुई है लोगों को जढ़े नहीं मिल पा रही है एक एक दिन पूरा समय भी जाता है वो दाह संसकार नहीं कर पा रहे है इस वज़े से वो लोग जल दाह करते हैं जो ये करोना से संक्रमित लोग खतम हो रहे हैं तो उनको आसानी से नदियों को मिल जाता है और नदियों में प्रवा करने में आसानी रहती है और लोग खिलियों में लास को ले जा रहे हैं लोग एक खटे नहीं हो पा रहे हैं तो घर के परिवार के दो लोग जाते हैं और आसानी से उसमें प्रवार कर देते हैं। अधिकार भी बहा दिया जा रहा है।